आपको अपना UN नहीं पता है तो आप उसे बहुत आसान प्रक्रिया के द्वारा पता भी कर सकते हैं कैसे आईए हम आपको पहले यही बता देते हैं आप अपने मुबाइल या कम्प्यूटर के प्राउसर पर जाईए और एक एड्रेस टाइप कीजिए यह अड्रेस है www.epfindia.gov.in मतलब www.epfindia.gov.in अब आप होम के बगल में Services पर क्लिक कीजिए यहाँ पर आपको For Employees का एक Option मिलेगा अब तुरंत आपके सामने एक नया पेज खुल जाएगा यहाँ left side में Services section में Member UN Oblique Online Services रैकेट में OCS Oblique OTCP पर क्लिक कीजिए इसके साथ ही आपके सामने तुरंत एक नया पेज खुल जाएगा इस पेज के right side में display हिस्से पर आपको Important Links का एक Option मिलेगा यहाँ पर आपको Know Your UN का Option मिलेगा इस पेज पर आपको अपना 10 डिजिट का Mobile Number डालना है यहाँ पर आपको एक capture code दिखेगा उसे fill कीजिए और OTP option पर प्लिक कीजिए इसके बाद आपको तुरंत एक OTP आपके Mobile पर Registered Number पर आएगा अब आपके सामने एक बर फिर से एक नया पेज उपन हो जाएगा अब यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है Date of Birth चुन्नी है और उसके बाद Date of Birth के बाद आपको आधार, Oblix, PAN और Member ID में से कोई एक नमबर डालना होगा अब फिर से आपको capture code डालने के बाद Show My UN Number पर क्लिक करना होगा और तुरंत आपके सामने आपका UN Number यहाँ पर आजाएगा असाली से असाली से